सभी किसान भाईयों को क्रेटिव किसान की ओर से अंग्रेजी नव वर्ष की हार्दिक सुपकाम नए इस नए साल पर हम सभी किसान भाई या प्रण लेते हैं कि साल 2023 में पिछले साथ 2022 की तुलना में हम हमारी आमदनी को दो गुनी करेंगे अब सवाल आता है कि या होगा किस आमदनी को दो गुना करने के लिए हम आप सभी किसान भाईयों के लिए नए साल के उपलक्ष में दो वीडियो लेकर आएं इसमें पहले वीडियो में हम जानेंगे कि जनवरी के महीने में हम कोन सी पाँच अगेती में फसलों की बुवाई कर सकते हैं वह दुसरे वीडियो में जानेंगे कि खेती से जुड़े पाँच ऐसे बिजनेस जिने कोई भी किसान भाई बड़ी आसानी से कर सकता है आज हम पहले वीडियो के उपर चर्चा करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि जन्वरी के महीने में हम कौन सी पाँच फसलों की अगेती में बुवाई कर सकते हैं अब ये पाँच फसले कौन सी है नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारी यूट्यूब चैनल करेटू किसान में आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि जन्वरी के महीने में हम कौन सी पाँच फसलों की अगेती में बुवाई करके अन्य किसान भाईयों से पहले इन फसलों से उत्पादन लेकर साल की शुरुवात में हमारी आमदनी को दो गुना कर सकते हैं इसके साथ ही यहाँ भी जानेंगे कि इन फसलों के लिए हमें कौन से बीच का चुनाओ करना चाहिए और प्रती एकड बीच की कितनी मात्रा लगेगी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करें हम इस वीडियो पर एक हजान लाइक का टारगेट लेकर चलते हैं तो फटाफट से लाइक करके टार्गेट को कम्प्रीट करें और अगर आप चेनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें अब आते हैं हमारी पहली फसल पर हमारी पहली फसल है करेला हम अगेती में करेले की बीजो की बुआई 15 जन्वरी से लेकर 15 फरवरी तक कर सकते हैं जादा तर किसान भाई 15 फरवरी के बाद में करेले के बीजो की बुआई करते हैं अगर आपके एरिया में ठंड जादा है तो आप पहले करेले की नरसरी तैयार करें और जब तापमान सही हो जाए उस समय पर आप करेले के पोधो का ट्रास्प्लांट खेत में कर दोगें इस तरह से आप अन्य किसान भाईयों से पहले करेले की फसल से उत्पादन ले पाएंगी और आपको करेले की फसल का भाव भी अच्छा देखने को मिलेगा एक एकड करेले की खेती में बीच की मात्रा लगेगी 600 ग्राम वह करेले के लिए आप वियेनार के बीच का चुनाव कर सकते हमने दो फिट चोड़े बेट बनाएं और बेट की बेट से दूरी 4 फिट लिए आप 4 से 5 फिट ले सकते इसके साथ ही हमारी बेट की हाइट 14 इंच थी आप 10 इंच से लेकर 14 इंच बेट की हाइट रख सकते हैं अगर आपके यहाँ ड्रीप इरिगेशन सिस्टम इस्टोल है तो आप मल्चिंग पेपर का उपयोग अवश्चे करें इसके लिए आप 25 माइकरोन के मल्चिंग पेपर का उपयोग कर सकते हैं अब बात आती है कि हमें होल से होल की दूरी क्या रखना है तो हम होल से होल की दूरी एक से देड़ फिट रखेंगे हमने यहाँ पर देड़ फिट होल से होल की दूरी लिए वह इसके साथ ही एक होल पर हम दो बीजो का छिड़काव करेंगे आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर दो बीज लगाएं हमारी दूसरी फसल है खीरा अगेती में आप खीरे के बीजो की बुआई सीधा खेत में एक फरवरी से बीस फरवरी तक कर सकते हैं अगेती में खीरे के बीजो की बुआई का या सबसे उप्युक्त समई क्योंकि खीरे के बीच के अंकूरण के लिए 18 डिगरी सेलसेस से अधिक का तापमान होना चाहिए वह फसल के अच्छे विकास के लिए 25 से 30 डिगरी सेलसेस का तापमान सबसे उप्युक्त माना जाता है इसलिए आप अगेती में खीरे के बीजों की बुआई एक फरवरी से 20 फरवरी तक कर सकते हैं खीरे के बीजों की बुआई आप बेट बना कर करें बेट की चोड़ाई ठाई फीट रखें वा एक बेट पर आप दो लाइन ले सकते हैं एक लाइन की दूसरे लाइन से दूरी एक फिट रखें वा खीरे के एक बीज से दूसरे बीज की दूरी दो से धाई फिट लें वा एक बेट से दूसरे बेट के बीज की दूरी आप पांस से छे फिट रखें खीरे के लिए आप VNR कृष, सेमिनस मालीनी, सेमिनस पदमनी और सिजनता गलोसी के सीट्स ले सकते हैं हमारी तीसरी फसले भिंडी भिंडी के बीच के जर्मी नेशन के लिए मिनिमम तापमान 12 डिग्री सेल्सिस तक होना चाहिए इस कंडिशन में आप भिंडी के बीजो की बुआई कर सकते हैं अब यहां तापमान आपके एरिया में इसी समय पर है तो आप इसी समय पर भिंडी के बीजो की बुआई कर सकते हैं और कुछ सप्ता के बाद में तो आप कुछ सप्ता के बाद में भिंडी के बीजो की बुआई कर सकते हैं। आप गूगल पर अपने एरिया का नाम लिखकर वहाँ पर वेदर लिखें और आसानी से अपने एरिया का टेंपरेचर चेक कर सकते हैं। अगेती में जब हम भिंडी के बीजों की गुवाई करते हैं तब हम भिंडी के एक बीच से दूसरे बीच की दूरी एक फिट रख सकते हैं और एक लाइन से दूसरे लाइन के बीच की दूरी आप देड़ फिट रखें। भिंडी के लिए आप अद्वन्त राधिका या फिर सिजन्ता ओयर के सीट्स का चुनाव कर सकते हैं। एक एकड भिंडी की खेती में दीच की मात्रा लगेगी देड़ से दो किलुए। हमारी चोथी और अगेती में सबसे जादा मुनाफ़ा देने वाली फसले तर्बूच अगेती में तर्बूच के बीजो की बुआई का समय है दिसंबर के अंतिम सप्ता से लेकर जन्वरी के अंतिम सप्ता अब दिसंबर का महिना तो जा चुका है इसलिए आप एक जन्वरी से 30 जनवरी के बीच में तर्बूच के बीजो की बुआई कर सकते हैं अब अगर आपके एरिया का टेमपरेचर जादा कमे तो आप लो टरनल के माध्यम से तर्बूच की खेती करें और अगर लो टरनल का बजट नहीं है तो आप 15 जनवरी के बाद ले जब आपके एरिया का टेमपरेचर थोड़ा बढ़ जाए तब आप तर्बूच के बीजो की बुआई कर दे तर्बूच के बीजो की बुआई के लिए आप 20 से बीच की दूरी देर से 2 फीट रखे और लाइन से लाइन के बीच की दूरी आप 5 फीट रखे तर्बुच के लिए आप नुनहेंस कंपनी की मेक्स वेराइटी ले सकते या फिर सागर सीट्स की सागर किंग ले सकते या फिर सीजनता की सुगर किंग ले सकते एक एकर तर्बुच की खेती के लिए बीच की मातरा लगेगी साड़े तीन सोग तर्बुच की खेती आप हर तर पढ़त पादन देखने को मिलता है हमारी पाँचवी फसल है खरभूच आप तरबूच की फसल की तरह ही खरभूच की भी खेती कर सकते हैं, खरभूच का तरबूच से भी कौफी अच्छा मंडि थोखभाव देखने को मिलताए मिलता है आप 15 जन्वरी के आसपास टमाटरवा मिर्च की नरसरी लगा दे कोको फीट में प्रो ट्रे के मात्यम से किस तरह से लगाना है इस पर वीडियो 15 जन्वरी के पहले डीटेल में आएगा इस तरह से आप अगेती में जन्वरी के महीने में इन 5 फसलों की खेती करेंगे तो नए शाल की शुरुआत में आपको काफी अच्छी आमदनी देखने को मिलेगी इसके साथ ही अगर आप चाहते हैं कि खेती से जुड़े 5 एसे बिजने जिने आम किसान बड़ी आसानी से कर सकता है इस पर हम डीटेल में वीडियो लेकर आए तो इस वीडियो को जादा से जादा लाइक करें और हमारे 1000 लाइक के टार्गेट पर पहुँचा दें और अग अगर आपके इस वीडियो से जुड़े कोई भी सवाल तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं धन्यवाद किसान भाईयो जे जवान जे किसान